हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बताऊंगा यदि आपके पशुओं का यदि तापमान यदि कम हो जाता है तो क्या Tretment करना चाहिए। बहुत इस तरह के अब केस फील्ड के अंदर देखने को मिल रहे हैं और बहुत इस प्रकार के मेरे पास कॉल भी आ रहे हैं और मैसेज भी आ रहे हैं कि सर यदि पशुओं का तापमान, हमारे पशुओं का तापमान ये हो गया है, छोटे बछड़ों का तापमान ये हो गया है, बड़े पशुओं का तापमान ये हो गया है। तो आज की video के अंतर्गत मैं सिर्फ आपको जो बड़े पशु हैं उनका तापमान कम होने पर क्या इलाज करना चाहिए उसके बारे में बताऊंगा और फिर आपके लिए एक video लेकर के आऊँगा जिसमें यदि आपके काफ हैं, छोटे बछड़े व बछड़ियों का यदि तापमान कम हो जाता है तो उसका क्या इलाज करना चाहिए, किस तरह की medicine दे करके आप अपने पशुओं को बचा सकते हैं। ये सबसे ज़्यादा दिक्कत इस मौसम के अंतर्गत पशुओं में देखने को मिलती है। इसमें क्या होता है कि पशुओं का तापमान कम हो जाता है। तो पशुओं का यदि तापमान कम होना यानी जो गाय भैंस है उनके शरीर का जो तापमान होता है वह 101.5 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। यदि इससे कम यदि आपके पशुओं का तापमान कम होता जाता है, 99 है, 100 है तक चलता है, लेकिन 98, 97, 96 तक यदि पशु का तापमान होता है, यदि इससे भी नीचे यदि आपके पशु का तापमान यदि चला जाता है तो आपके पशुओं के लिए दिक्कत हो जाती है। और कई बार आपका पशु कोमा के अंदर भी चला जाता है। कोमा के अंदर यदि बहुत ही Low Temperature होता है तो पशु एकदम बेहोशी हालत में हो जाता है, तो आपको ये पता भी नहीं लगता कि ये पशु में सिर्फ से वो सिर्फ सांसें चलती रहती हैं और ऐसा लगता है कि जैसे पशु ख़त्म हो गया है। तो इस तरह के केस अब देखने को मिलते हैं और आप अपने पशुओं में इस तरह के केस देखते भी होंगे। जब भी यदि पशुओं का Temperature यदि डाउन हो जाता है तो यदि उसमें आप तुरंत का तुरंत आपको इलाज करवाना चाहिए, ज़्यादा समय नहीं निकालना चाहिए, वरना आपके पशुओं की इसमें डेथ भी होती है। बहुत से पशुओं की डेथ हो जाती है। कई बार क्या करते हैं कि पशुपालक रात को ध्यान नहीं देते हैं और फिर सुबह यदि कई बार देखते हैं तो उनके पशु क्या है कि मरे हुए मिलते हैं। जो सर्दियों के मौसम में इस प्रकार की दिक्कत देखने को ज़्यादातर मिलती है क्योंकि समय ज़्यादा निकल जाता है। तो आप जब भी यदि आपके पशु में इस प्रकार की दिक्कत है तो आप जितने भी जो पशुपालक हैं अपने पास Temperature थर्मामीटर ज़रूर रखें और तापमान नोट ज़रूर कर लें। यदि आपका पशु बीमार है तो, यदि ज़्यादा स्थिति खराब है तो तुरंत पशु चिकित्सक को बुला करके उसका इलाज ज़रूर करवाएं। तो इसके लिए कौन सा इलाज करवाया जाता है वह मैं आपको मेरी टेबल पर लेकर के चलता हूँ। जो आपको मेरी टेबल के ऊपर जो Tretment दिख रहा है ये Tretment उस पशु का किया जाता है यदि आपके पशुओं का यदि तापमान कम हो जाता है। तो आप इस तरह के भी कमेंट्स आते हैं कि सर हमें आईवी यानी इंट्रावेनस इंजेक्शन लगाना नहीं आता है, तो यदि पशुओं का यदि थोड़ा तापमान कम हो जाता है तो कौन से इस तरह के इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगा करके हम हमारे पशुओं को कंट्रोल कर सकते हैं। तो इसके तौर पर आप जो कैल्शियम का जो इंजेक्शन आता है वह इंजेक्शन आप उस पशु को लगाएं। जिस प्रकार से ये मैनकाइंड का कैल्शियम मस्ट है, अदर भी इंजेक्शन आते हैं वह भी इंजेक्शन आप प्रयोग ले सकते हैं, जिसके अंदर साल्ट ये होना चाहिए जो आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, यानी कैल्शियम का इंजेक्शन होना चाहिए।
जो कि लार्ज एनिमल्स हैं, जो बड़े पशु हैं, उनके अंतर्गत आप 20 एम एल से लेकर के और 25 एम एल तक आप ये injection intramuscular, only on intramuscular ये इंजेक्शन लगवाना है। ये इंजेक्शन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है उस पशु को, तो ये इंजेक्शन भी उन पशुओं को ज़रूर लगवाएं जिन पशुओं का यदि तापमान कम हो गया है। इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। फिर आप उसके अंतर्गत जो इंजेक्शन आता है फास्फोरस का, बहुत ज़रूरी है। फास्फोरस का इंजेक्शन भी लगना बहुत ज़रूरी है। जिस प्रकार से ये टोनोफॉस है जिसके अंदर साल्ट है टोल्डिमफॉस सोडियम, ये इंजेक्शन भी जो लार्ज एनिमल्स हैं, जो बड़े हैं, जिनका बॉडी वेट ठीक है, तो 15 एम एल से लेकर के 20 एम एल इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस दोनों रूट से ये इंजेक्शन लगवाया जाता है। यदि आपके इस तरह की दिक्कत यदि आपके पशु में हो गई है तो ये इंजेक्शन भी उन पशुओं को ज़रूर लगवाएं यदि इस तरह की दिक्कत है तो। साथ साथ आपको न्यूरोकाइंड इंजेक्शन भी, जिसके अंतर्गत मेकोबालामिन साल्ट का जो इंजेक्शन हो, जिस प्रकार से ये न्यूरोकाइंड प्लस है, ये इंजेक्शन भी उन पशुओं को ज़रूर लगवाना है। इसकी भी डोज वही है जो 15 से 20 एम एल, पंद्रह एम एल से लेकर के 20 एम एल के बीच में इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस दोनों रूट से ये इंजेक्शन उस पशु को ज़रूर लगवाएं यदि आपके पशु में इस प्रकार की दिक्कत है। क्योंकि जब भी यदि आपके पशु का टेम्परेचर यदि डाउन होता है तो उसके अंतर्गत कैल्शियम की तो कमी होती होती है। इसमें क्या होता है कि ब्लड के अंतर्गत जो एलिमेंट्स हैं, तत्व हैं, उनकी कमी पशु में पाई जाती है। जिस प्रकार से कैल्शियम है, फास्फोरस है, कई बार न्यूरो से संबंधित भी यदि दिक्कत हो जाती है यदि आपके पशुओं में जब इस तरह की दिक्कत है तो इसमें कई बार क्या है कि पशु लेट जाता है, गिर जाता है, कई बार पशु अपने एक ही स्थान पर खड़ा खड़ा रहता है। तो इस तरह की दिक्कत, इस तरह के सिम्टम्स आपको देखने को मिलते हैं पशु में, तो उसमें ये इंजेक्शन भी लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिस प्रकार से न्यूरोकाइंड प्लस इंजेक्शन आता है। साथ साथ आपको एंटीहिस्टामिन जो इंजेक्शन है, जिस प्रकार से सीपीएम इंजेक्शन, तो ये क्लोरफेनिरामाइन मेलेट साल्ट का इंजेक्शन, जिस प्रकार से कैडिस्टिन है जाइडस का, ये बड़े पशुओं के अंतर्गत 10 M L only on intramuscular ये इंजेक्शन भी उस पशु को ज़रूर लगवाएं। देखो ये इंजेक्शन भी लगाना बहुत ज़रूरी होता है। साथ में यदि आपके पशु में किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत आपके पशु में न हो तो ये इंजेक्शन आप उसको ज़रूर लगवाएं। अब देखो रही बात इस तरह के केस के अंतर्गत आपको कभी भी एंटीबायोटिक इंजेक्शन का प्रयोग नहीं करवाना है। किसी भी तरह की कोई भी एंटीबायोटिक हो बिल्कुल प्रयोग न करवाएं। यदि आपके पशुओं में सिर्फ टेम्परेचर यदि डाउन हुआ है, साथ साथ आपको जो एंटीपायरेटिक इंजेक्शन आते हैं, जिस प्रकार से एंटीपायरेटिक एनाल्जेसिक जो इंजेक्शन है, जिस प्रकार से meloxicam, meloxicam paracetamol, nimesulide paracetamol, tolfenamic acid, ketoprofen, इस साल्ट की तरह के इंजेक्शन भी आपको उसमें प्रयोग न करें।
साथ साथ यदि आपको मैंने जो बताया कि जो इंट्रावेनस इंजेक्शन यदि नहीं लगाना जानते या नहीं लगवा सकते तो साथ में आप जो कैल्शियम की जेल आती है पशुओं को, तो ये 300 ग्राम की जो एक जेल आती है, जिस प्रकार से अदर कंपनियों की है, जिस प्रकार से मेनकाइंड की है, तो ये एक जेल आप सुबह और एक जेल आप शाम, यानी 12 घंटे के अंतराल में आप सुबह और शाम लगातार आपको दो दिन इस तरह की सुबह शाम उस पशु को देनी है। यदि आपके पशुओं में यदि टेम्परेचर डाउन हो जाता है तो कैल्शियम जेल का भी आपको ज़रूर प्रयोग करें। यदि आपके पशुओं को यदि रिकवरी जल्दी लेनी है तो किसी भी तरह का कोई भी कैल्शियम जेल हो, लेकिन आपको ओरली डायरेक्ट उसके मुंह के अंदर डाल देनी है। यदि आप ये Tretment कर लेते हैं या करवा लेते हैं अपने पशुओं का पशु चिकित्सक के द्वारा या कोई सहायक पशु चिकित्सक के द्वारा, वेटरनरी से संबंधित कोई भी है, उनसे यदि ये Tretment करवा लेते हैं, फिर भी यदि आपके लग रहा है कि एक बार Tretment कराने के बाद में दो से चार घंटे बाद में आपका पशु ठीक नहीं हो रहा है, आपको लग रहा है पशु उसी स्थिति के दौरान है, तो आप उसे आईवी इंट्रावेनस इंजेक्शन जिस प्रकार से कालबोरल है, कैल्शियम बोरोग्लूकोनेट साल्ट की कालबोरल आप उस पशु को ज़रूर लगवाएं, तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। वो तो इंजेक्शन इसलिए है कि यदि आप इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगाना लगवा सकते हैं तो लगवा सकते हैं, लेकिन इसमें सबसे बड़ा रोल इंट्रावेनस का है, तो इसमें कालबोरल कैल्शियम बोरोग्लूकोनेट उस पशु को ज़रूर लगवा दें। जिस प्रकार से साढ़े चार सौ एम एल है तो साढ़े चार सौ एम एल आप एक साथ लगा सकते हैं, या दो ढाई सौ एम एल आई वी और दो सौ एम एल सबकट भी इस इंजेक्शन का प्रयोग करवा सकते हैं, ताकि लंबे समय तक आपके पशु के अंतर्गत जो कैल्शियम और की पूर्ति आपके पशु को होती रहे और आपका पशु जल्द तुरंत। कई बार ऐसा होता है कि ये लगाने के बाद में भी आपका पशु वापस दो से चार घंटे बाद में वापस इसी स्थिति में आ जाता है, तो सबकट इंजेक्शन यदि आप लगवा देंगे और साथ में जो ये कैल्शियम की जेल यदि आप पिलाते रहेंगे तो आपका पशु वापस रिकवरी नहीं लेगा। लेकिन सर्दियों के अंतर्गत जो भी ये कालबोरल है, कैल्शियम बोरोग्लूकोनेट जो बोतल आती हैं, जो इंजेक्शन आते हैं, इनको आप थोड़े गर्म पानी में डाल करके आप इसका प्रयोग करें। जैसे ऐसा नहीं है कि जैसे आप बैग से निकाली और तुरंत का तुरंत आप उस पशु को लगा दें। रही बात जो कैल्शियम की जितने भी जो आती हैं बोतल हो या इंजेक्शन हो, उन्हें आप धीरे धीरे ही आप चढ़ाएं। इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है, ज़्यादा जल्दी आप ना करें। इस तरह का यदि आप Tretment करेंगे तो आपके पशु का यदि तापमान कम हो जाता है तो आपका पशु रिकवरी लेगा। और आप अपने पशुओं के बचाव के लिए ये करना है कि जब भी यदि आपके पशु में टेम्परेचर हाई हो जाता है तो उसे खुले वातावरण में जिस प्रकार से जहाँ पर सूर्य की किरणें पड़ती हैं धूप के अंदर रखें ताकि आपका पशु रिकवरी ले, और ज़्यादा ठंडे वाले स्थान पर आप उस पशु को ना रखें। इस बात का भी आप ज़रूर ध्यान रखें। और साइड में यदि जहाँ पर भी रखते हो वहाँ पर आप जैसे तिरपाल व अन्य का प्रयोग करें ताकि वहाँ पर डायरेक्ट आपके पशुओं को शीतलहर की चपेट में ना आए, ताकि कई बार इस तरह की दिक्कत हो जाती है तो आपके पशु में रिकवरी लेने में समय ज़्यादा लेता है।
इसी तरह से आपको जो अदर जो बीमारियां हैं, इस इस तरह की दिक्कतें यदि पशु में अब देखने को मिलती हैं तो कौन सी बीमारियां हैं उसके बारे में भी आपको Tretment सहित सही और सटीक जानकारी आपको इस चैनल पर 100% आपको ऐसी मिलती हैं जो कि आपको अच्छी ज्ञानवर्धक हो और आपका नॉलेज भी बढ़े। यदि जो अभी भी इस चैनल पर जो नए जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को Subscribe कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको सभी प्रकार की medicine, सभी प्रकार की पशुओं में रोगों के बारे में, दवाइयों के बारे में सही और सटीक जानकारी आपको ऐसे ही मिलती रहेगी। तो नीचे जाके आप कमेंट में भी लिखें, मेरी video को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने भी नए वेटरनरी असिस्टेंट हैं उनके साथ भी आप इस video को जितना हो सकता है आप शेयर करें। मेरी video को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल video आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। इसी तरह से आप मेरी video देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।